banka जिले वासियों को पहली बार आधुनिक पार्क मिला है। banka जिलाधिकारी सुहर्ष भगत, नगर परिषद सभापति संतोष कुमार सिंह, एसपी अरविंद कुमार गुप्ता, उपसभापति विनीता प्रसाद ने संयुक्त रूप से फीता काटकर पार्क का उद्घाटन किया। ज्ञात हो कि समाहरणालय गेट के सामने बरसों से बेकार पड़े पार्क को जिलाधिकारी सुहर्ष भगत ने banka के विकास में एक नए अध्याय को जोड़ते हुए बारह लाख सत्तर हजार की लागत से इसका जीर्णोद्धार कराया और आज से वह समाहरणालय पार्क हो गया। इस पार्क में भयमुक्त होकर महिला, बुजुर्ग, पुरुष, बच्चे भ्रमण, योगा कर सकते हैं। इस आधुनिक पार्क में स्वच्छता को ध्यान में रखते हुए आयुर्वेदिक पौधे भी लगाए गए हैं। इस पार्क में लाइटिंग के साथ कैंटीन की भी व्यवस्था की गई है। नाश्ता और हर्बल चाय का भी लोग आनंद ले सकेंगे। इस पार्क में कई बम्बू कॉटेज बनाए गए हैं जो उड़ीसा के विशेष कारीगरों के द्वारा निर्माण किया गया है, जिसकी लागत छह लाख नब्बे हजार रुपया आई है। इस पार्क को पाँच लाख सत्तर हजार की लागत से सजाया गया है। यह पार्क banka जिला के लिए एक अलग पार्क होगा जो आधुनिक सुविधा से युक्त होगा। ये बातें नगर परिषद के सभापति संतोष कुमार सिंह ने कही।
इकलौता पार्क है और यहाँ के पब्लिक के लिए ये पार्क आज से खोल दिया गया और यहाँ की जनता लोग आए और सैर सपाटा करे, योग करे, सब चीज़ का यहाँ पूर्ण रूपेण व्यवस्था जो कमी बेसी है उसको भी हम लोग पूर्ण कर देंगे। योगा का भी हम लोग करेंगे, योगा का भी रहेगा जो सुबह में योगा कराएगा।
banka जिला के शंभूगंज थाना क्षेत्र में महज एक बाइक के लिए नवविवाहिता की ससुराल वालों ने बेरहमी से पीट कर हत्या कर दी। इस हत्याकांड से इलाके में सनसनी फैल गई है। पुलिस ने मृतका के ससुर को हिरासत में ले लिया है। घटना banka जिला के शंभूगंज प्रखंड के कस्बा पंचायत स्थित शोभनाथपुर गांव की है, जहां पिछले जून माह में बिहाई पार्वती देवी को उसके ससुराल वालों ने बेरहमी से पीट पीट कर हत्या कर दी। घटना शनिवार रात की बताई जा रही है। मृतका पार्वती देवी शोभनाथपुर गांव निवासी पवन यादव की पत्नी थी। इस हत्याकांड के बाद पूरे गांव के लोग सकते में हैं। पार्वती देवी मुंगेर जिला अंतर्गत संग्रामपुर थाना क्षेत्र के बलिया गांव निवासी राजकिशोर यादव की पुत्री थी। पिता राजकिशोर यादव भी घटना की खबर सुन दौड़े हुए अपनी बेटी के ससुराल पहुंचे, जहां उन्हें उनकी बेटी पार्वती मृत मिली। उन्होंने बताया कि पार्वती की लाश को देखकर ही समझा जा सकता है कि किस बेरहमी से ससुराल वालों ने उसकी पीट पीट कर हत्या की है। घटना की सूचना पुलिस को मिलने के बाद पुलिस भी मौके पर पहुंची और घटना की जांच पड़ताल शुरू की। इस बीच खबरों के मुताबिक पुलिस ने मृतका के ससुर और पवन यादव के पिता चमकलाल यादव को हिरासत में ले लिया है। खबर यह भी है कि गांव के कुछ लोगों ने भी इस घटना को लेकर एक्शन में आते हुए मृतका के बेरहम पति पवन यादव को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया है। पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया है। घर के बाकी लोग फरार बताए जा रहे हैं।
banka जिले में शराब तस्करी एक सुनियोजित व्यवसाय का रूप ले चुकी है। इसे रोकने के लिए संबंधित विभागों का अभियान भी जारी है, लेकिन इन विभागों और उनके तंत्र के साथ शराब तस्कर तू डाल डाल मैं पात पात वाला खेल खेल रहे हैं। जिले में रोज बड़े पैमाने पर शराब लाई जा रही है और इसे यहां खपाया भी जा रहा है। अगर यह नहीं चल रहा है तो शराब के नशे में धुत उत्पाद मचाने वाले लोग यहां गिरफ्तार कैसे हो रहे हैं। banka जिले की सड़कों से होकर गुजर रहा राज्य के दूसरे हिस्सों में बड़े पैमाने पर पहुंचने वाली शराब की बात भी छोड़ दें तो सिर्फ banka जिले में शराब की खपत कम नहीं है। शराबबंदी के राज्य सरकार के निर्णय के बाद से इस जिले में पुलिस और उत्पाद विभाग द्वारा जब्त और विनष्ट की गई शराब की विपुल मात्रा इस स्थिति को बयां करने के लिए काफी है। दरअसल इस जिले के चप्पे चप्पे में चल रहे शराब का कारोबार बिहार में शराबबंदी के कानून को लगातार अंगूठा दिखा रहा है। हद तो यह है कि जिला मुख्यालय शहर तक में शराब के अवैध कारोबार का जाल फैला हुआ है, जिसकी बानगी समय समय पर की गई उत्पाद विभाग और पुलिसिया कार्रवाई में सामने भी आ रही है, लेकिन यह थमने की बजाय लगातार बढ़ती ही चली जा रही है। शराब तस्करों की हिमाकत का आलम देखिए, अभी कुछ दिन पूर्व शहर के पुरानी बस स्टैंड और अलीगंज से एंटी लीकर टास्क फोर्स के द्वारा शराब बरामदगी और पूर्व में katoriya रोड से बड़े पैमाने पर बरामद की गई शराब के बाद ताजा मामले में रविवार को शराब की एक और बड़ी खेप बरामद की गई, जिसकी डिलीवरी जिला मुख्यालय शहर के गांधी चौक पर किसी शख्स को देनी थी। Panjwara थाना पुलिस ने माराटेकर गोविंदपुर ग्रामीण पथ पर गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई करते हुए एक कार सवार तस्कर को दो सौ छियानवे बोतल विदेशी शराब के साथ धर दबोचा। मामले की जानकारी देते हुए Panjwara थाना अध्यक्ष अनिल कुमार साव ने बताया कि उन्हें इस मार्ग से शराब की खेप ले जाने की गुप्त सूचना मिली थी, जिसके आधार पर मार्ग की घेराबंदी कर जांच के दौरान एक कार सवार को पुलिस ने शराब के साथ गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार तस्कर की पहचान देवघर जिले के सारवां थाना क्षेत्र के हेठारी गांव के छोटेलाल यादव के रूप में हुई है। पुलिस ने कार से जांच के क्रम में कई कार्टून में अलग अलग रखे ब्रांड से कुल दो सौ छियानवे बोतल विदेशी शराब बरामद कर लिया एवं तस्करी में प्रयुक्त कार को जब्त करते हुए युवक के विरुद्ध बिहार मद्य निषेध अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर लिया गया। प्रोन्नत मध्य विद्यालय बैदाचक में शनिवार को विद्यालय शिक्षा समिति के पुनर्गठन हेतु विद्यालय में अध्ययन कर रहे छात्र छात्राओं के अभिभावकों की बैठक आयोजित की गई। बैठक में विद्यालय के सभी गतिविधियों को सफलतापूर्वक संपादित करने के लिए सचिव एवं छह सदस्यों का चयन किया गया, जिसमें सचिव पद पर खुशबू कुमारी का चयन किया गया। सदस्यों के रूप में विभा देवी, खुशबू देवी, प्रेमलता देवी, सुजाता देवी, रेणु देवी, कुसुम देवी का चयन विद्यालय में अध्ययनरत छात्रों के अभिभावकों के द्वारा किया गया। बैठक के दौरान पर्यवेक्षक के रूप में सीआरसीसी दिनेश मंडल, विद्यालय के प्रभारी प्रधानाध्यापक दिनेश मड़ैया, निवर्तमान वार्ड सदस्य मनोज कुमार मंडल सहित अन्य लोग मौजूद रहे।
banka जिला के katoriya थाना क्षेत्र के राधानगर में एक महिला की मौत संदिग्ध स्थितियों में हो गई। शनिवार की सुबह महिला अपने घर में मृत पाई गई। मृतका के भाई ने अपनी बहन की मौत के लिए ससुराल वालों को जिम्मेदार ठहराते हुए उसके खिलाफ हत्या का मामला दर्ज कराया है। पुलिस ने तुरंत कार्रवाई करते हुए मृतका के पति को गिरफ्तार कर लिया। मृतका के भाई झारखंड के दुमका शहर अंतर्गत रसिकपुर मोहल्ला निवासी विकास केवट ने इस मामले को लेकर पुलिस को दिए गए बयान में कहा है कि उसकी बहन नीलम देवी की शादी banka जिला अंतर्गत katoriya थाना क्षेत्र के राधानगर निवासी बीरो कापरी से हुई थी। उसने आरोप लगाते हुए कहा कि मृतका के पति सहित उसके ससुराल वाले उसकी बहन के साथ अक्सर मारपीट करते थे। उसने पुलिस को बताया कि शुक्रवार की रात बहन नीलम देवी ने उसे फोन कर कहा था कि ससुराल वालों ने उसके साथ मारपीट की है। शनिवार की सुबह गांव के किसी शख्स ने उसे जानकारी दी कि उसकी बहन की मौत हो गई है। जब वो लोग अपनी बहन के घर पहुंचे तो घर के सभी लोग फरार हो चुके थे। विकास ने पुलिस के समक्ष आशंका व्यक्त की कि आरोपियों ने उसकी बहन को जहर देकर हत्या कर दी है, जिसके बाद पुलिस ने लाश को पोस्टमार्टम के लिए banka भेज दिया। मृतका पांच बच्चों की मां थी। नीलम देवी की मौत से इन बच्चों के सर से मां का साया उठ गया। इधर मृतका के भाई की रिपोर्ट पर पुलिस ने पड़ताल शुरू कर दी है। पुलिस के मुताबिक मृतका नीलम देवी के पति विकास केवट को गिरफ्तार कर लिया गया है।